हेलो एन वेलकम तो फीजिक्स कुरकुल आजो के इस वीडियो सेसम मां हामें स्टड़ी गरना गईड़े आजो साइन्स भने कू क्यो हो दो समया हमी हेरे मला साइन्स मां फिजिकल लाव हने कू क्यो हो थेसिस थिवरीा कू ये है फन्दामेंटर बेसिक आइडियाज लाइं ये आज को यह हमरो वीडियो से सम्हुन अगीरा है So, without much any delay, let's jump into the video. Basically, science word, Latin word, verb, scientia, वाटा, डिराई भाको छा. तरा यो वर्ड को मेनी हुन छा, to know, या नॉलेच. So, तेसो वाद, के कुरा को जानकारी लिनुने साइन्स हो? In that sense, हामिले भर्ने भर्ने भर्ने, mathematics, economics, रख social study, social science, या हुम साइन्स. इस तो fundamental, basic कुरार जुना, हामिरो डेटेड़ लाइफ में यूजा गरने गर्चो, त्यों पनि साइन्स के अंतरगात आउने गर्चा. So, साइन्स को definition हेरदा, साइन्स भने को मानब समुधाई द्वारा, यानि human civilization द्वारा, एक्स्पेरिमेंट, कीन अब्जर्वेशन, रा डीप एनलाइसिस गरे पची, जुन सिस्टमाटाइजड और ओर्गनाइजड नौलेज छा, तेसेला हामिरो साइन्स भने गर्चो. रा बेसिकाली साइन्स को classification गर्ने होगाने, साइन्स लाए हामिं तीनोटा मुख्य मेन ब्रांचे सरुमाँ डिवाइड गर्ना सक्षो. त्योँच, एपलाइट साइन्स, फार्मल साइन्स और एमपारिकल साइन्स. ना एपलाइट साइंस को भारें पके चाबायले सूने गुणू पड़ playful science को नतरगात हामी या Mathematics, Theoretical Computer Science, Logics और Statistic जिस्तकुर अरलाई राखने गर छो तेसार इने हामी Empirical Science लाई दू योटा मुख्य क्लासिपिकेशन्स मार डिवाइड गरे आछो हामरो पईलो जुन छा तियो हो Natural Science और अरको जुन छा तियो हो हमरो Social Science रा Natural Science को अंतरगात हामी संगो दू योटाचा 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 लाइप साइन्स जुसको अंतरगात बाईलोजी पढ़ने गर छा रारको चाहा हमरो Physical Science जसमा हमी जेनरली चैने देखी Physics, Chemistry, Astronomy, Geology, Geography, Space Science अरू पढ़ देया आको छो तियो अरको तरप Social Science को कुरागरने हो बने इसको अंतरगात हमरो Economics आउने गर छा, Socialism आउने गर छा, Psychology आउने गर छा, Political Science आउने गर छा, Home Science, Law या Education शरू इसको अंतरगात आउने गर छा सो बेसिकली हमी ले Science को कुरागरदा श्याने देखी Natural Science लाइने Science बहने रहा भूजी रहा थो तर बेसिकली Natural Science चास्ट योटा स्यानो पार्ट मात्रे हो Total Science को, Broad Spectrum को तियो एक सिन पहला जुना हमी ले Definition हेरी रहा थो तियो वहने को Definition Natural Science को ने हो हाम्रो common day-to-day light मा आमी ले Natural Science लाइने मात्रे Science बंदे आको चो तिसवा आम्रो टेक्स्ट बुक माथी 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 मा लेक्के को अब जुन हेड्लाइन जुन चा साइंस तिसको ठाओ मा नेचुरल साइंस लेखनू पढ़ दे हो कि वह त्यावाट हम्रो योटा Misunderstanding भाइडा आचा कि Natural Science मात्रे योटा Science हो जब कि बास्तविक्ता मा रियलिटी मा टूथ मा Mathematics पनी साइंस के अंतर गाताऊ चारा Economics पनी साइंस के अंतर गाताऊ ने गर्चा Including History, Geography, Innerpoint Science के अंतर गाताऊ ने गर्चा So basically, जब हमी साइंस के अंतर गर्चो, वेर टॉकिंग अबाउट नेचरल साइंस हाम्रो वड़ी परी धरी घर्टना क्रामर हुने गर्चा तो घर्टना क्रामर लाई बुझनू को लागे हामीले साइंस माई साइंटिफिक मेथेड सरु डेवलाप गर्णू परने हुन चै वो साइंटिफिक मेथेड मनेगू क्यों युक्राले बुझनू हाम्रो वड़ी परी भागो घर्टना क्राम हरु लाई हामीले ठीक साँ अब्जर्ब गर्णू परेओ यह अब्जर्बेशन गर्णी शाके पचल आ मीले अब्जर्बेशन गर्णू परेओ यह साइस्ति माध कररेव did Зем curriculum शाई साइज नो परेओ डिनू परेयो. तियो हाईपोथेसेस लाए हामी ले अगेन इन अगेन डिफ्रेण एक्सपेरिमेंट सरु बाटकर टेस्ट करणू परेयो या अबजर्ब गर्णू परेयो कि त्यो थेयो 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 थे So basically scientific methods को यो मुक्य स्टेप्स मनेगो पहिलो हाम रो observation हो, दोसरो त्यो observation लाई ध्यान मारा आके रा control experiment हो, त्यो रेजिनिंग गरने रा hypothesis या model suggest गरनू हो, चाउथो त्यो नुशार को theory develop गरनू हो, रा 5th and the last नयो evidences को basis माहामी ले नया theory बनावनू परने हो, जसले पुरानू theory ल science माई यूज हुने fundamental term सरूलाई deal गरना गई रहाचो, जस्तो हाँ facts मनेगो क्यो होता, hypothesis मनेगो क्यो होता, theory मनेगो क्यो होता, और laws मनेगो क्यो होता, इसको रालाई बुझनू कला कि हाम योटा simple example ली ना गई रहाचो, योटा 3 इमेजिन गरनू होस, त्यो 3 वाटा apple टुटी ब्रेक भाई सके बाची, के उन्चाता, त्यो एपल जई ले नी तॉला जार चा, यो अर्थ माँ हामले कुने पनी ठाव माँ औबजेक्ट्स लाइ माठी बाटा रिलीज गरदा तो जैले नी तलाण हो छा तो जाया को तें ऊपदैना या तो भन्दा माठी जादैना यानि एश्टो किसीमको experiments लाइ हामिले control गरर गरे को experiments जस्मा हमिले terms and conditions एपलाई गरे छो जारा हमेले अगेन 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 रिपीट गार्यों अर्थ को डिफ्रेंट ठाउमा या या उनिवर्स को डिफ्रेंट ठाउमा ते सब त्यों रिजल्ट जुन छा अगेन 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 रिपेट हुना जान छा सो एस तो कुने पनी कुरा जुन अगेन अगेन रिप्रोडूस करना सकीन छा बाई रिपिटेड एक्सपेरिमेंट्स त्यसलाई आमी के बन्चो फैक्ट्स बनने गर छाओ सो बेसिकली फैक्ट्स बनने को ट्रूथ हो जसलाई कॉमनली सपई ठाओ को मांचे और एक्री गरने गर छा कि यो चाही एक्जिस्ट गर चान्याचार मा उधावनाईनी डिस्प्योट ध्यान मा राखनू होला फैक्ट्स समय अनुसार चेंज पर होना सक्छा सो हुना सक्छा फ्यूचार मा त्यो फैक्ट्स लाई चालेंज गरना सकी चाही तरह एक्जिस्टिंग समय मा फैक्ट्स भननो को लागी सपई समुधा होले त्यसला योटा फंडामेंटल ट्रूथ कुरूप मा माने को हुलू पर चाहा नाव नेक्स्ट इस वाट इस हाइपोथेसिस ओके स्कुरा लाए बुजणू को लागी हामेले एक सिंपल याक जुन एक्जामपल लेते हो तेसे माती फोकस गरूं एपल माती बाट तला जहर नू योटा फैक्ट हो यानी अबजेक्ट हामनो वरी पड़ी तला जहर चाह यो चाहीं सपईले फैक्ट मा आमेले बड़ी रिजिन गरनू परनी हो देना बड़ी लोजिक लगावनू परनी हो देना तियसला है आमेले कॉमल योटा अबज़ार पता लगावनों सक्छों तो एपल तला जहर नू फैक्ट हो तर अर्थ मा एपल कीन तला जहर यो था वाट कूड भी दे रिजन राइस कुड़ाले एकस्प्लेन गरनू को लागी यो वाई भनने कुड़ाले हाव भनने कुड़ाले एक्स्प्लेन गर्णू को लागी हामी जुन आइडिया लिये रहाऊंचो जुन एक्स्प्लाइशन लिये रहाऊंचो तेसला यामी के होंचो ता हाइपोथेसिस यह भी हुना सक्षा कि एपल और और्थ को बीच मा यह इनवीजिवल थ्रेड रत्यो जुन रिवन या थ्रेड शा इलास्टिक शा लसको कानले कुने पनी अब्जेक्ट एलास्टिसिटी को कारण तयो कम्प्रेस हुना जान चा रत्यो विस्तार विस्तारे लेंध रिड्यूस तया से लिवन शाक्षा अर्थ मां एट्रेक्ट बहुक ओला सो डाट बिक मेबी धाट्स द्यू इन विजिवल थ्रेड और को लिए हाइपोथिस दीन शाक्षा मेबी हरेक अब्जेक्ट मां चार्ज हुने गर्चा रर्थ पनी ओटा चार्ज अब्जेक्ट रोटा चार्ज अरको चार्ज मा थी ऐलेक्ट्र स्टाटिक फोर्स एघजर्ट गरेगा हुना सक्षा योव दूबै मां मेंगेटिजम ज़ा जिसको कानियों में वांगेटिक फोर्स था तानिये को हुना यह कसे लिए भनना सक्षा कि आर्थ उनिवर्स को सेंटर हो रा यू नया हैपऊथि पने अर्फानि फाल गार लाइज तो हाईपीटेशनल फोर्टेस्स को कांतियो चाही तल अट्रेक्ट भाको हूँ सो डिफ्रेंड हाईपीटेसिस कसे ले दीना सक्षा यो सपयफ आईपोथेसिस टेंटिभ एक्स्वानेशन हो यानि final explanation होई न यो right पनी उनों सक्षे र और wrong पनी उनों सक्षे यो सब आई हाइपोथेसिस ला हामिले प्रूब गर्न मिल देने तरो test गर्न मिल छा test गरे पचे जुन हाइपोथेसिस सरभाइब गर्चा test ले हामिले राखने हो बाकी सब ले हामिले kick out गरने हो फेरी त्यो धाइपाइपोथीस अनुसाँ हामीले नियू अब्जरबेशन गरने हो एशली यो चेन चली भश्टा, लाज नम्मर पह हाइपोथीस लाई हामीले compile गरे रहा, मिला है रहा योटा नया better explanation ले रहा हुएने, तिसला आमी चाहिए theory बनने गर्चो So basically, hypothesis बन्दा theory more stable हुने गर्चा याद राखनू होला, theory लाई exist गरावनु को लाई, क्योंने योटा scientist ले तिसको certificate दीना सक देना तिसको लाई large number of researcher groups सरुले, चाहिए hypothesis येवड़ा single scientist ले दीना सक्षा, तिसला theory को credit पाउनू को लाई, तिसमा different groups को research सरुले, तिसमा research गरे कुनू पढ़ियो, तिसको basis मा experiments गरे कुनू पढ़ियो, और experiments ले evidences सरु, तिसको support मा दीनू पढ़ियो हम इसको कुने यस्तो experiment होदाई ना, जसले theory lie right proof गरना सक्षा, तरा theory lie चाहिए wrong proof गरना मिल से experiment शरु वाटा, त्योकरा चाहिए ध्यान मा राकनो ला, या उटा पनी result, theory संगां कंट्राइडिक गरे हो वाने, तिसको अगिन्स्त मा गर वाने, तिसमा theory lie challenge गरना सक्षा, तिसम मा आमीले, new observation को basis मा आमीले, theory lie modify गरना परने हुन छा, so basically hypothesis भने को temporary model मात्री हो, रा hypothesis भने को योटा, limited explanation हो, ते theory भने को योटा, detailed explanation हो, और theory भने को योटा, guess way न, large number of evidence शरु बाटा, support गर्योटा, detailed explanation हो, जसले, प्रेक्ट गरना सक्षा, कि future मा आमीले, experiment गर्योँ माने, तिसम मा आमीले, किके result शरु, obtain गरना सक्षो, so for example, को लागे हामी को रागरन, माथी बाटे तॉला जर्णू apple, योटा fact हो, और इस fact ला explain गरनू को लागे हामीले, hypothesis बेल्ड़ अप गर्यो, और तो hypothesis मा हमीले, कि अर्थ संगा, वटा gravity छा, तो gravity ले पूल ग तियोरी पन हो, जहां समान न्यूटन्स को कुड़ा गरने हो, न्यूटन्स को इनिवर्चल अफ ग्राविटेशन, simply लाग मातर हो, किना, किना मने, लाग मने वर्ड यूज गर्चो हामी, physical लाग, यानि लाग, लाग मने वर्ड जून हामी उज गर्चो साइन्स मा, तिसमा, हामी लाई, एते मातरी था चा, कि और्थ ले, यो अबजेक्ट ले एट्रेक्ट गर्चो जून फोर्च ले, तियो फोर्च चाहिन डारेक्ली प्रपोर्चनल चा, प्रड़क्ट आप मास संगा, इन्बर्सली प्रोपोर्चनल तो स्कार अब दिस्टेंस, यानि हामी संग उ लाई जाईले पनी मैथेमाटिकली हुलू परचा, तो चाहिन नेसाशारी चाहिना, तर लाई जेनरली मैथेमाटिकल भाग को पाइन चा, योटा कमन ट्रेंड हो, राब बेसिकली लाई ले दुटा डिफ्रेंट फैक्ट शरू लाइके गर्चा, कॉज रे इफेक्ट शरू करेंट को एपेरेंस कंड़क्टर माँ हुनू, योचाहिन कॉज एन इफेक्ट हो, बोल्टेज कॉज हो, तर करेंट आउन तेसको इफेक्ट हो, सो कॉज रे इफेक्ट को बीच माँ योटा डिरेसेंट शिप एस्टेबलिश घर चा, लाजले, जस्तो थर्मो डाइनिक्स मा हामी केर, ठेमपरेजर बढ़ा आ पाचि, ठीमपरेजर बढ़ए त्याहां, योटा फैक्ट हो, कि आमी चे理 मेशर गर्ण शक्छो, त्योग जनो सार बहलीउम बढ़ियो, जो को बनी योटा फैक्ट हो, अर आप टेमपरेजर बहली को कान बहलीम बढ़िड आ आल आचा, य कोजर एफेक्ट को भीछ माँ इसमास प्रीक्च में जारेकर प्रपोर्पोर्शण यिव इसले लिदेद करीचेम स्टैहरे तेयुतेय हाँ ? that's universal of gravitation कती force ले ट्रया गरिए आचा तेस बाट आमी डिफरेंट कुड़ारू calculate गरना सक्छू so initial conditions मा laws कुड बेसिस मत पाई print गरना सकनू उन्च कि आउने समय मा त्यों का कुण ठाउमा होला त्यों ठाउमा भाग वेलामा तेस कुड वेलोसिटी कती होला असेलरेशन कती होला ट्रयाजेक्ट गेरू तेरी कुड आवड़ुचे आमी प्रिडेक्ट गरना सक्छू so laws बाट पनी प्रिडेक्शन गरना मिलचा theories बाट पनी प्रिडेक्शन गरना मिलचा तरव फंडामेंटल डिफरेंस चाहिं किये चा बने लाज जेनरली mathematical उने गरचा जेनरली तेन लाज बने को कॉज रा इफेक्ट रेलेशनशिप सरू जेनरली एस्टेबलिश गरने गरचा दुईटा फेक्ट सरू को बीचमा लाज आर जेनरली कंडिशनल्स तो जेनरलाइजड आइडिया होई ना तरह थेोरी बने को जेनरलाइजड आइडिया हो तरह सब बन्दा इंपोर्टेंट कुड़ा लाज बने को लाज ले एंसर दिन चे वाट को बारे माँ याद राखनो ला वाट बने कुड़ा कबार में जानकारे दिन चे नाट एबट वाई अन हाव जसतो अर्थ ले एपल ले अट्राक्ट गर्यो सो के भाद वाट हापेंड? सो देर इस अट्राक्शन तर अर्थ ले एपल ले किना अट्राक्ट गर्यो? Newtons is silent, not give the answer सो मांचेस्थ थेंगो जब लिमीटेड आइडियाज तो ती बेला हमी लाजगो आईडियाज ले हमी साइन्स लाई आगारी बढ़ाउने गर्चो तो नया थेओरी डेलबब गर्चो लेटेस्टेज मां गर्णा आगरा हम्रो जेनरल थेओरी आफ रिलेटिवीटी आयो जसले यू एक्स्प्लेन गर्यो आगलब बढ़े मां स्प्पेस्टाइम फैबरीक कर भें च लू छा हम और अबजेक्ट झदाल स्प्पेस्टाइम फैबरीक को लाईन मां मुव गर्ने ग रण था लाईन स्टेट चा माने अबजेक्ट झाले नि अर्थ को वड़ी पर एकोई स्पेस टाइम फैबरी कर्ब भागोचा, इसको कारणले अब्यक्तियां गोलो गोलो मुवगाड़चा जो जेनरल थेओरिय फ्रेलेटिवीटी ले ग्राविटी लाए एक्स्प्रेइन करना सतकी रहाचा, what is the cause for gravity तेहि तेहि थेहले उसलाए थेओरि भागोचा, तेहि निउटन्स को कराणले उसलाव ग्राविटीटेशन मा, that's just a law तिस्ते लॉफ गंजर्वेशन अफ एंगुलर मोमेंटम, लीनियर मोमेंटम, लॉफ गंजर्वेशन आप मास एंड चार्ज, कीना छाहू वी डॉन नो, तरह उसले चाहे हामे ले दिये कुछ सिच्वेशन मा बेसिकले लॉज मने कुर रूल आफ नाचर हो, हामे बना कुरूल ले तरह ये बहब गरजह, जाहिले पन आपल लाई था चाहे, है मालote जाहा फॉल नी जान चाह, तर तेलाई स्पेस्मा छोड़ दें, तो जाहे ज पॉल्ण चाहिले जाही ब्रेक हो, लॉज अओ सेरे ब्रेक लॉज under constant physical condition, resistance constant, now that's conditional. So, under some condition, मात्रे laws are valid हुने गर्छा. That is the problem with the laws. So, थेवरी ले कुने कुरा को जहां समझ चा, detailed explanation दिने गर्छा. थेवरी जे, laws लाई समयत explain गर्ना सक्चा. थेवरी र लाई यो तुभी facts, evidence सर्मा बेश्क भाव कुचा. समय नुसार, ये slide modify गर्ना सकीन चा. लाउज लाई पनी रा थेवरी लाई पनी. Now, now the question is, के science मा कुने कुरा को प्रूब चाता? And the straightforward answer will be no. हामी सेंगा प्रूब हुदाईना, हामी सेंगा facts सुन्च, evidence सुन्च. जुसरी, हामी mathematics मा प्रूब गर्ने गर्छु, साइन्स मा किस्ती रिजिट बार, हामी कुने कुरा ले प्रूब गर्देनौ. हामी evidences ले राऊँचु, experiment बाट थेशको support मा. तेसो भा, याँ माट योटा, basic idea यो भा, कि आमी ले hypothesis लाई, या theories लाई, इन वाटलाई पके पनी हाम्रो, एक्स्पेरिमेंट बाटा, आए को रिजल्ट बाटा, हामी इन वाटलाई support गर्ना सक्षू. तेसो चाहिए हूना सक्षा. तो नया evidences को अनुसार मा, थेओरी राऊज अरलाई, मोटिफाई गर्नू पढ़ने हुँँच. हाम्रो बड़े पर जेनरल मिस्कंसेप्शन के हुँँचार, कि कुन ही कुड़ा हाइपोथेसिस हा, तेस मा हामी अजय evidences आयो हने, तो हाइपोथेसिस ला हामी लाज मा अपग्रेड गर दींचू. अजय हाइपोथेसिस आयो हने, आपल जय है mango मा convert होने हुँच. या प्रमग्रेड गीरानेट मा convert होने हुँच. तेसर थेसी लाज मा जयत्तिवान evidences आयों, तो गिंत थेओरी मा forward होने हुच. यह हाइपोथेसिस लाज मा convert होने हुच. यह तीन उटाद डिफ्रेंट आईडियाज उरू था, साइन्स मा फ्रिक्वेंटली यूज़ उने जुन एक करका मा कईले कन्बाट हो देना जहां समा आइपोथेसिस चा तो हमडो योटा स्टाटिंग स्टेज मा आएको बेसिक आइडिया हो जसको बारे मा हमी सियोर चाहिए नो राइट शोकी रहांग चा तहीं लौज बने को गरी सेके पाचे डिफरेंट ठाओ अरुबाट हो जुन पैटन सिक्वेंस अबजर्ग वरेको चु पुड़ा कुड़ा को एक्स्प्रानेशन को लागी आमीले जुन कंक्रीजन ले रहा चु तयो जाहिए थेवरी हो जस्तो अर्थ को उत्पतिकसरी भाको अला इसको पारे म जुन हाइपोथेसस लार्ज नमर अफ इनिवेस्टिकेशन बाट इबेटेंस लाइप सपोर्ट गर जाहा था लार्ज नमर पाइपोथेसस लाइम ले कंबाइन गर फाइनल जुन कंक्लूजन आऊचा तो हम्रो की होता थेवरी हो तो थेवरी बने को लाग लाइफ अब टम पोलिसी क्यों राइफ पन पन उन सक्छा तो रंग पन उन सक्छा रसमे न सक्थेलाइफ हमी साइंस माथ कार बेज मार फनी राखना सक्चा तो थेवरी बने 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 तो लार्ज नमर अब च्यालेंज इसली त्यो लेबल यानि सर्टिफिविएट पाको तो ग्लो आधार मा हमी ले नया स्टेटमेंट दीने गर छो, यह सारी नया स्टेटमेंट ले पुरानोय स्टेटमेंट ले सपोर्ट गरे रहा, यहोट नया रिजनिंग डवलप गरेको हुँँचा, जसले आमरो फेनोमेन लाई यहोटा डीप एक्स्प्लानिशन दीरे आको हुँचा, लाज हरु जेनरली हामरो अब्जर्भेशन मा बेश्ट हुँचा, जसमा हमी ले डाटा जरुलाई अब्जर्भ गर्चा रो त्यसमा क्ये पैटरन छा, त्यों चाहिए हमी लेखने गर्चा, यही थियोरिया हमरो रिजनिंग लोजिकल आइडियाज मा बेश्ट चा, यह हु इस्टेट को कुणा गर्नीयो भ़ने, त्यों हाइपोथेटिकल एक्स्परिमेन्ट चाहरु घरु त्यसमा त्यों वहाँ चाहिं बड़ी रिजनिंग मा बेश्ट अनुच्यों जो रहा जिएा घर आइडियाज उरु प्रूपोज गर्ना ओपू त्यों शाइंस मा यूह मा वाजर प्रिंसिपल्स अमे इंकर्शेंज गर्रा यूज गरी रहाक हुँँछ। जस्तो लॉप कंजरबेशन अफ लिनेर मॉमेंटम, यहाँ चैंगे आमी यह दुईटा अलै, सो ते समय आमे जर्नली प्रिंसिपल भन्हें बहुँदेना कोजिडिया जो कि न्याचार ले आपने कुराको एक्स्वानेशन दिनू परने हुँँचा. So, that is what the principle of Heisenberg Uncertainty Principle. So, these are basic ideas. So, basically, legal system मा, jury system मा, जब हामी वा कालत गर्चु, ज़र्ज को नज एक्जाम चुवा किल ले आपनो तर्क वितर करू दिने गर्चा, कोईने कोई तेसले science को, method रसलाई reflect गरी आपने इन वेस्टिकसन सरूहुने गर्चा, तेसले आपने evidence सरूहुने गर्चा, ते आपने experiments नोगर ज़नरली परफर्म गर्चाने त्यों चुटनी कुडा, तो geneticist system मा हमरो के हुँँच, एविडेंसेस, फैक्ट्स और सब भंदा टॉप को लेवल मा राकिन छा राखिन छा हमनों जुन हाइपोथेसिस या थेरी छा तेसला सब भंदा तॉल ग्रेड मा राकिन छा उसको बहलू चेंग कुम्बानिय छा ते साइंटिफिक मैथड मा ठाके स्कूल्टो छा हमनों फैक् आरकी मा या थेर Kiss ॥े मखन आपम तॉल ममेंड एविडेड मा हमेंत यह लाज रेंट त्यों बंधा पनिया घाइड बात टे एंटा साइंस ओंडा मॉत साइंस मा लिश्ट उन् aslında फ्थीरिया तैस्फिकर्ण साब भंदा बड़े इंविडेंस सunu आंस माउंट रह तरस सब यह उटा बेस्ट गेस होला तरह साइन्स मात थेहरी वहने को गेस होई नहीं कि स्ट्रोंग एबिदेन्सेस ले सपोर्ट गरियों को साब हाइपोथेस लाई मेले एकरकास नो जोडे रख कम्माइन गर रही ना एक आरकास ले सपोर्ट गर ले अधर किसी मेले बना कोई डिप एक्स्वाइम समय थेहरी इन अट सेथर आउप देट आज तो जुन्हाँ आवर वीडियो सेशन थियो तो तो भाही को लाई का पके हलफल भाहा अला सो तेस तो तपाईला हेल्पल भाद चावने पके हम्रो चैनले सब्सक्राइब गरनो वाला लाइक गरनो वाला या इस्तमी आर्पी सिंग प्लीज डांट फरगे तो लाइक अबर चैनल इस्तमी आर्पी सिंग सानिग आफ वार नाइस देख